Hello students, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं आपकी Economics एजुकेटर गौरी जादौन, जहां पे लेके आ चुकी हूं आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट सेशन जहां पे हम डिस्कस करने वाले हैं students the law of returns to scale. लेकिन बिफोर that students आपको बताना चाहती हूँ कि Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो प्रोवाइड करता है फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। अगर CBSE की बात करें तो किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के सारे courses absolutely free of cost आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। We also have a Hindi medium channel जहाँ पे हम कवर करते हैं क्लासेस सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक। साथ ही में आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं E-Notes एंड ई बुक्स, जिसकी जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी गिवन है, तो जल्दी से जाके आपको देखना है और जल्दी से हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना है students. And not just CBSE, हम डिफरेंट स्टेट बोर्ड्स को भी फॉलो करते हैं, जैसे कि UP board, MP board, Delhi board, Bihar board and Rajasthan board. तो सारी की सारी चीजें आपको यहाँ पे एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाली है। So that is why you have to support us और जल्दी से लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना है हमारे चैनल को। सो ऑन that notes जल्दी से स्टार्ट करें आज की क्लास। तो आज का जो हमारा टॉपिक है students, that is law of returns to scale. Already हम ना इससे previous law of variable proportion देख चुके हैं और उसके प्रैक्टिकल्स भी कर चुके हैं, which is an important concept in this particular chapter. Coming back to this particular law, ये भी इंपॉर्टेंट है। हो सकता है कि किसी किसी के ना ये बुक में बोला हो कि ये नहीं आ रहा, राइट right? किसी बोलेंगे कि नहीं आ रहा, लेकिन in NCERT it is given. And let me tell you, अगर आप CBSE का पूरा सिलेबस देखते हैं, नीचे वो लोग ncert को रिफर करते हैं। सो दैट इज वाई अगर कोई चीज़ ncert में गिवन है और आपकी रिफ्रेशर्स या डिफरेंट बुक्स में नहीं गिवन है, इसका मतलब ये नहीं कि आप नहीं करोगे। ऑन अ सेफर साइड चलने के लिए अगर ncert में गिवन है, we are going to cover it. So that is why students, हमारा क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हर एक चीज़ कवर करना। So that is why you have to study it. ज़्यादा लंबा ये कॉन्सेप्ट नहीं है, छोटा सा कॉन्सेप्ट है, जल्दी से फिनिश कर लेंगे, फाइन। लेकिन you do not have to skip it because it's important. अगर पेपर में आ गया तो ये मत बोलिएगा कि आउट ऑफ सिलेबस है, बिकॉज मैंने क्लियर कर दिया अगर ncert में गिवन है so it's not out of syllabus, right. चलो सो भाई, जैसे कि हमने इससे पहले पढ़ा था law of returns to factor, जिसको हम लोग क्या बोलते थे, law of variable proportions. वो शॉर्ट रन में पढ़ते थे। शॉर्ट रन क्या होता है बेसिकली कि कम टाइम में जो चीज हम चेंज कर सके। कम टाइम में हम क्या चेंज कर सकते हैं, एक हमारे पास ना दो फैक्टर्स होते हैं, एक हमारे पास होता है वेरिएबल फैक्टर, एक हमारे पास होता है फिक्स्ड फैक्टर। वेरिएबल फैक्टर क्या होता है, जो चेंज हो सकता है, और फिक्स्ड जो चेंज नहीं हो सकता, जैसे कि लैंड, प्लांट एंड मशीनरी। और हमारे पास वेरिएबल फैक्टर कौन सा आता है, लेबर, राइट। बिकॉज अगर हम बात करें प्रोडक्शन फंक्शन की तो मैं कैपिटल और लेबर का ही पढ़ रही हूँ। सो बेसिकली जो मेरा प्रोडक्शन फंक्शन है, राइट, वो किससे रिलेटेड है, कैपिटल, जस्ट अ सेकेंड, हाँ यस, कैपिटल एंड लेबर से ही तो रिलेटेड है, कैपिटल एंड लेबर से रिलेटेड है मेरा ये पूरा टॉपिक, है ना। तो अगर मैं बात कर रही हूँ यहाँ पे शॉर्ट रन की, यानी शॉर्ट रन में मैं सिर्फ लेबर को ही चेंज कर पाऊंगी, बिकॉज कम टाइम में मैं सिर्फ लेबर को बढ़ा के अपना प्रोडक्शन बढ़ा सकती हूँ। लेकिन लॉन्ग रन में मैं कुछ भी कर सकती हूँ जब मेरे पास ज़्यादा समय होता है। जैसे कि मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ, हटाओ ये सब, मुझे पता है ये एग्जाम्पल समझ जाओगे। अगर मैं सोचती हूँ इस बार तो यार बोर्ड्स में आग लगा देंगे। ये बार तो बोर्ड से आप सोचो, बोर्ड छोड़ो, आप 11th में हो, इस बार का जो 10th तक जैसा ही पढ़ाओ, 11th में तो देखना भाई ऐसे नंबर लेके आने वाली हूँ ना, मैं क्या बताऊँ। तो हम की कब सोचते हैं, जब मेरे पास बहुत टाइम रहता है कि अभी तो छः महीने अभी से पढ़ना शुरू करूंगी तो देखना एंड तक सब कवर हो जाएगा। फिर ऐसा करते करते बोलते बोलते आ जाता है एग्जाम के एक दिन पहले और हमने कुछ नहीं पढ़ा होता। फिर क्या होता है, यार इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दो मैम, बस इतना ही कर लें, बस पास हो जाएं। कहाँ हम आग लगाने वाले थे पेपर में कि बिल्कुल फोड़ देंगे भाई, बहुत अच्छा पेपर जाएगा। और अब क्या हो रहा है कि सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दीजिए कि बस पास हो जाए। तो क्या होता है, शॉर्ट रन में ना आप सारी चीज़ें कवर नहीं कर सकते। शॉर्ट रन में सिर्फ आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही कर पाओगे। सिमिलरली शॉर्ट रन में सिर्फ लेबर को ही आप बढ़ा पाओगे, क्योंकि वही आपका कम टाइम में ज़्यादा कुछ कर सकती है। लेकिन लॉन्ग रन में अगर आप शुरुआत से पढ़ाई करोगे तो आप अच्छा कर पाओगे। वैसे ही लॉन्ग रन में अगर आप लैंड, लेबर, कैपिटल हर एक चीज़ को साथ में लेके चलोगे तो लॉन्ग रन में आपका इंप्रूवमेंट होगा। लेकिन जब मैं बात करूँ प्रोडक्शन फंक्शन की स्टूडेंट्स, यहाँ पे हम सिर्फ दो फैक्टर्स पढ़ते हैं, एक है मेरे पास कैपिटल और एक है मेरे पास लेबर। सो इन दोनों चीज़ों को मुझे स्टडी करके पता लगाना है प्रोडक्शन फंक्शन क्या है। प्रोडक्शन फंक्शन ये कहता है कि कैसे मैं अपने इनपुट्स को ऐसे यूटिलाइज करूं कि हमारा प्रोडक्शन बहुत मैक्सिमम हो, वो भी बहुत कम कॉस्ट है, मतलब मिनिमम कॉस्ट में maximum production. So what is production function? Basically minimum cost में मैक्सिमम प्रोडक्शन। और इनपुट्स हमारे कौन से हैं? कैपिटल एंड लेबर मेरे इनपुट्स हैं। Fine, so we have two inputs, है ना। वैसे तो बहुत सारे इनपुट्स होते हैं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, लेकिन हम सिर्फ दो कंसीडर करने वाले हैं, that is capital and labour. और यही बात रहती है, अगर क्या प्रोसेस क्या है कि भाई कम दाम में, कम कॉस्ट में, कम एक्सपेंस में मैक्सिमम प्रोडक्शन करने को ही हम प्रोडक्शन कॉस्ट बोलते हैं। जैसे कि अगर हम बात करती हूँ प्रोडक्शन फंक्शन, सॉरी, जैसे कि हम बात करते हैं कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम की, उसमें क्या होता है कि कम पैसे में, कम दाम में मुझे मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन मिले। सिमिलरली प्रोड्यूसर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी तो सेम है यार कि भाई कम हमारा एक्सपेंस हो लेकिन हमारा प्रोडक्शन लेवल बहुत अच्छा हो, राइट। सो ये हमारी कहानी है। तो इसको हम डिटेल में कैसे पढ़ेंगे? लॉन्ग रन की बात हम यहाँ पे कर रहे हैं। Returns to scale refers to the change in the output when all the factor inputs are change simultaneously in the same proportions in the long run. When a firm change the quantity of all inputs in the long run, it changes its scale of production. तो आपको याद रखना है कि सबसे पहले तो हम लॉन्ग रन की बात कर रहे हैं। अब क्या हो रहा है, शॉर्ट रन में हम लोग वेरिएबल प्रपोर्शंस पढ़ रहे थे कि कैसे वेरिएबल्स को हम लोग एक वेरिएबल को बढ़ाएं, बाकी सारे कांस्टेंट रखें तो कितना चेंज आता है। वो मेरा क्या था, law of variable proportion. लेकिन जब मैं बात कर रही हूँ Returns To Scale की, यहाँ पे हम लॉन्ग रन की बात कर रहे हैं। लॉन्ग रन में मैंने क्या बोला, सारी चीज़ों को मैं चेंज कर सकती हूँ, लेकिन यहाँ पे कंडीशन क्या है, साइमल्टेनियसली। मतलब what is the meaning of simultaneously, to do it together, right. तो साइमल्टेनियसली मतलब साथ में करना है, तो साथ में सारे प्रपोर्शंस में, प्रपोर्शंस यानी क्वांटिटी, एक एक क्वांटिटी में, मतलब सारी क्वांटिटी सिमिलर होनी चाहिए, सेम क्वांटिटी में, सेम लेवल पे, आपको चीज़ों को फिर से शुरू करना है, अप्लाई करना है लॉन्ग रन केस में। So that is why students, when a firm change the quantity of all inputs in the long run, it changes the scale of production, है ना, कि हम लॉन्ग रन में ही तो जा सकते हैं कि लार्ज स्केल पे जा सकते हैं, शॉर्ट रन में हम नहीं जा सकते लार्ज स्केल में। लॉन्ग रन में ही, लॉन्ग रन मतलब हमें लार्ज स्केल का मतलब क्या होता है, बड़े लेवल प्रोडक्शन करना। वो कब पॉसिबल है, जब धीरे धीरे कंपनी आगे बढ़ती है। ऐसा तो नहीं कि आज मैंने कंपनी खोली और कल मेरी कंपनी इतनी बड़ी हो गई, टाइम लगता है ना। So that is why large scale में जाने के लिए मुझे टाइम लगता है, that is why मैं लॉन्ग रन की स्टडी कर रही हूँ। और उसको हम क्या बोलते हैं, law of returns to scale. Come time में वेरिएबल, तो इसको क्या बोलते हैं, law of variable proportion. Long run में ज्यादा टाइम मतलब law of returns to scale. पहला पॉइंट तो आपको यही याद होना चाहिए। Fine. So in the words of Watson, अगर हम बात करें, returns to scale relates to the behaviour of total output as all inputs are varied in same proportion and it is in the long run concept. मतलब ये बोलना चाह रहे हैं कि लॉन्ग रन का कॉन्सेप्ट है पॉइंट नंबर वन, ठीक है। अगर किसी भी चीज को चेंज करना है, किस चीज को, सारी चीजों को, to change all the things in the same proportion simultaneously in the same quantity, उसको हम क्या बोलते हैं कि सारी चीजों को साथ में चेंज करना साइमल्टेनियसली लॉन्ग रन में, ताकि हमारा प्रोडक्शन लेवल लार्ज स्केल का बने, उसको मैं क्या बोल सकती हूँ, law of returns to scale. Clear हुआ? रुको, अब मैं ना बीच की चीजें यहाँ पे रब कर देती हूँ आप सभी के लिए। Yes, now take a quick screenshot of this one. बहुत आराम से मैंने समझाया students, because this concept is important for you to understand. Fine, clear हुआ? तो भाई क्या बात हो रही है, लॉन्ग रन की बात हो रही है, point number one. So law of returns to scale के पॉइंट्स लिख लो। सबसे पहले क्या हो रही है, लॉन्ग रन की बात हो रही है, ठीक है। इसमें ऑल इनपुट्स की बात हो रही है। ऑल इनपुट्स भी कैसे चेंज हो रहे हैं, चेंज साइमल्टेनियसली। साइमल्टेनियसली का मतलब क्या होता है, together at same level. At same level का मतलब क्या होता है, सेम प्रपोर्शंस, ठीक है। कब हो रहा है, लॉन्ग रन में सारे इनपुट्स को आप चेंज कर रहे हो, ठीक है, change together at the same level, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, इससे क्या होगा, इन सारी चीजों से मैं क्या अचीव कर पाऊंगी, my production capacity will increase और मैं लार्ज स्केल पे जा पाऊंगी, ठीक है, जो कि मेरा यहाँ पे लिखा हुआ है लार्ज स्केल प्रोडक्शन।
Large scale production. Clear? समझ आया? इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि अपने वर्ड्स में कैसे लिखना है। तो जो इतना बड़ा पैराग्राफ लिखा है, इतना बड़ा जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वर्ड्स लिखे हैं, उसके कीवर्ड्स मैंने आपको सिंपल लैंग्वेज में लिखवा दिए हैं। पहला क्या है, लॉन्ग रन की बात हो रही है। सेकंड क्या है, सारे इनपुट्स चेंज हो रहे हैं। कैसे चेंज हो रहे हैं? टुगेदर, यानी साइमल्टेनियसली चेंज हो रहे हैं और सेम प्रपोर्शन पे, यानी सेम लेवल पे चेंज हो रहे हैं। और फिर क्या है, इससे क्या अचीव कर पाएँगे, लार्ज स्केल प्रोडक्शन को अचीव कर पाएँगे। ये क्या है मेरा law of returns to scale. Clear? Screenshot लेना है जल्दी से। ऐसे ही अपने वर्ड्स में लिखा करो स्टूडेंट्स तो याद रहेगा। कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज में लिखोगे और आप कॉम्प्लिकेट कर दोगे Economics को। सो दैट इज वाई ये 11th स्टैंडर्ड है, अभी से अपने नोट्स बनाने की प्रैक्टिस करोगे, कैसे नोट्स बनाने हैं और किस तरह से लिखना है। ओके, चलो, अगर ये अच्छा लग रहा है, ये कॉन्सेप्ट अच्छा लग रहा है तो क्या करना है, जल्दी से डेफिनेटली लाइक करना है। ओके, और कमेंट सेक्शन में पूछना भी है भाई, आपके कमेंट्स में पढ़ती हूँ, मैं रिप्लाई भी करती हूँ, तो that is why you have to comment. चलो, this is done. So there are three types और we can call it as different stages, या मैं फेज ही बोल सकती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। So we have different phases, different stages और डिफरेंट टाइप्स, तीनों ही सही हैं। जैसे कि हमने उसमें पढ़ा था ना law of variable proportion में कौन कौन से थे, increasing returns to factor, decreasing returns to factor and negative returns to factor. Three phases थे ना हमारे पास। सिमिलरली इसमें भी तो तीन केसेस हैं हमारे पास, ठीक है। So according to this law, when all factor inputs are varied in the same proportion, the scale of production may take the following three forms. किस तरीके से लार्ज स्केल प्रोडक्शन इंक्रीज होता है, कैसे होता है, उसके भी तीन फेजेस होते हैं, ठीक है। पहला जो मेरे पास आता है उसको हम बोलते हैं increasing returns to scale. Increasing का क्या मतलब होता है, किसी चीज में बढ़ोतरी, इंक्रीज, राइज होना। So increasing returns to scale का मतलब होता है students, when proportionate increase in total output is more than the production increase in inputs. यानी मैंने जितने इनपुट्स किए थे ना, जितने मैंने इनपुट्स डाले थे, उससे ज्यादा क्या हुआ है, मुझे आउटपुट मिला है। मतलब मेरे को अच्छा हुआ, मतलब कि भैया मैंने सामान तो सिर्फ सौ रुपये का लगाया, आउटपुट मुझे मिला दो सौ रुपये का, तो सौ रुपये का फायदा हुआ ना मेरे पास। तो यहाँ पर जो पहला केस होता है कि आप सारे इनपुट्स को लगा देते हो साथ में, तो क्या हो रहा है स्टूडेंट्स कि मेरा आउटपुट बढ़ रहा है। किससे बढ़ रहा है, इनपुट से भी ज़्यादा। मतलब मैंने कम चीज़ें लगाई, कम रिसोर्सेस लगाए, कम एक तरीके से फैक्टर्स लगाए, लेकिन उसके बदले में मुझे ज़्यादा आउटपुट मिला। उसी को यहाँ पे लिखा है, so when the proportionate increase in the total output, यानी टोटल आउटपुट जो है मेरा ज़्यादा है, is more than the proportionate increase in inputs, because long run में मैं सारे इनपुट्स को एम्प्लॉय कर रही हूँ, जैसे कि मैंने बोला सारे इनपुट्स को मैं इंक्रीज कर रही हूँ, तो मैंने जो इंक्रीज किया है ना उससे ज़्यादा तो मुझे प्रोडक्शन रिसीव हुआ है। तो ये मेरे लिए कौन सी सिचुएशन है भाई, बहुत ही बढ़िया सिचुएशन है। So it is an increasing returns to scale, that is it means that if all the inputs are employed together, उससे क्या होगा, हंड्रेड परसेंट इंक्रीज होगा आउटपुट में by more than hundred percent seen in the table. अब देखो इसको कैसे करना है।
ये टेबल देखो, तो हमने जैसे कि बोला कि इस पर्टिकुलर चैप्टर में दो ही इनपुट्स हम कंसीडर कर रहे हैं, एक हमारे पास है कैपिटल, एक मेरे पास लेबर है, ठीक है। तो कैपिटल किससे डिनोट हो रहा है, के से, और लेबर हो रहा है एल से, ये तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं। तो क्या बोला है कि हमें इंक्रीज करना है, तो पहला मैंने क्या रखा, पहले मैंने सिर्फ एक कैपिटल रखा और फिर मैंने क्या कर दिया, दो लेबर कर दिए, ठीक है। आउटपुट कितना था, 100, तो मैं कितना प्रोडक्शन कर रही थी, इतना, क्योंकि पहला मैंने दिया आपको। नेक्स्ट क्या हो रहा था, मैंने क्या किया, अब मैं इंक्रीज करूंगी, तो मैंने यहाँ पे डबल किया है, 2 टाइम्स किया है, क्योंकि मैंने क्या बोला था, हमारा क्या कंडीशन था कि लॉन्ग रन में ऑल टुगेदर, ठीक है, एट सेम लेवल, ये मैंने आपको बताया था। तो सेम लेवल पे होना चाहिए, मतलब दोनों में 2 प्लस होना चाहिए, 2 टाइम्स होना चाहिए। तो ये 2 टाइम्स कितना हो गया कि मैंने यहाँ पे 2 कैपिटल्स लगा दिए, यहाँ पे 2 लेबर लगा दिए, तो क्या हो गया, मेरा जो प्रोडक्शन है वो कितना हो गया, 250 बढ़ गया मेरा प्रोडक्शन। मतलब कि मैंने सिर्फ 2 टाइम्स लगाया, लेकिन जो मेरा ये प्रोडक्शन इंक्रीज हुआ है वो तो भाई उससे ज़्यादा इंक्रीज हुआ है। तो परसेंटेज इंक्रीज इन इनपुट्स कितना हुआ, 100%, क्योंकि मैंने पूरा एम्प्लॉय कर दिया। लेकिन मेरा परसेंटेज इंक्रीज इन आउटपुट कितना हुआ, 150%। मतलब कि मैंने 100% का क्या किया, मैंने अपना 100% दिया, लेकिन मुझे रिटर्न कितना मिला, 150%। तो मतलब जो मेरा रिटर्न है वो ज्यादा है, और रिटर्न क्या है मेरा, आउटपुट। तो मुझे आउटपुट ज्यादा मिला जितना मैंने यहाँ पे लगाया था। फिर मैंने इसको डबल किया क्योंकि 2 टाइम्स करना है, फिर मैंने सेम लेवल पे बढ़ाया, फिर से बढ़ गया भाई। क्या हुआ, फिर से मैंने 100% पूरा आपका जो प्रोडक्शन है उसमें दिया, उसको बढ़ावा दिया, लेकिन मुझे कितना रिटर्न मिला, 140। तो इनिशियली आपको ज़्यादा मिलता है, फिर धीरे धीरे कम होता है क्योंकि हम Economics में पढ़ते हैं। तो इसमें भी आपको ज़्यादा ही मिल रहा है as compare to the previous one. So what we can say that students कि जब भी अगर मैं इनपुट्स लगा रही हूँ और इनपुट्स जितना मैं लगा रही हूँ उससे ज़्यादा मुझे आउटपुट मिल रहा है, तो ये केस मेरे लिए कौन सा सिचुएशन है भाई, बल्ले बल्ले वाली सिचुएशन है। बल्ले वाली सिचुएशन मतलब इंक्रीजिंग है, अच्छी सिचुएशन है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं students, increasing returns to scale. मतलब जितना आप एम्प्लॉय कर रहे हो उससे ज़्यादा आपको रिटर्न मिल रहा है। So increasing returns to scale occurs mainly due to economies of large scale. Economies refers to the benefit due to large scale production, है ना। लार्ज स्केल प्रोडक्शन का मतलब लार्ज लेवल पर किसी चीज़ को हम लोग प्रोड्यूस करेंगे तो चीज़ सस्ती हो जाती है ना। अब देखो मैं आपको समझाती हूँ, अगर मैं डी मार्ट गई सपोज, है ना, एक तो डी मार्ट जाना बड़ा मुश्किल है, आप जाते हो एक चीज़ सामान खरीदने लेकिन आपको सब पसंद आने लगता है तो आप सब रख लेते हो, राइट। सो डी मार्ट में बड़ी दिक्कत आती है, सो that is मैंने डी मार्ट जाना बंद कर दिया। मुझे पसंद बहुत जगह है वो जगह, लेकिन वो मेरा खर्चा बढ़ा देती है, है ना। सो that is, और मैंने आपको क्या बोला था, Economics की मैं टीचर हूँ, तो इकोनॉमी में हमें जैसे कि इकोनॉमिक टर्म्स देखने पड़ते हैं ना कि कितना हमारे लिए फ़ायदा है कितना नुकसान है, तो इसको मैंने एनालाइज किया, फिर मैंने पता किया कि भाई डी मार्ट जाना मेरे लिए बिल्कुल भी इकोनॉमिकल डिसीजन नहीं है, तो मैंने जाना बंद कर दिया है। तो अगर बात करते हैं यहाँ पे भी, तो क्या होता है, कोई चीज़ हम थोक में खरीद लेते हैं, सस्ती पड़ती है, वही चीज़ मैं एक चीज़ खरीदूँ तो महँगी पड़ती है। तो सिमिलरली यहाँ पे भी जो इकोनॉमीज ऑफ स्केल क्या बोलता है कि अगर कोई प्रोड्यूसर सिर्फ एक चीज़ बनाएगा उसको महँगा पड़ेगा, लेकिन अगर उसको लार्ज स्केल पे पड़ेगा ना तो पर यूनिट जो है ना उसको कॉस्ट सस्ता पड़ेगा। सो दैट इज वाई कोई भी जो कंपनी होती है वो चाहती है कि हम लार्ज स्केल प्रोडक्शन करें। तो लार्ज स्केल प्रोडक्शन में क्या होता है, इकोनॉमीज ऑफ स्केल का फायदा मिलता है, मतलब कि आप जब ज़्यादा प्रोड्यूस करते हो ना तो पर यूनिट का जो कॉस्ट है वो कम आता है। ओके, समझ आया? तो सबसे पहले आपने लेना है इसका स्क्रीनशॉट जल्दी से, फाइन डन। और फिर आपको लेना है इस पर्टिकुलर टेबल का स्क्रीनशॉट। इसको आपको स्टूडेंट्स लर्न करना रहेगा, इसकी टेक्निक मैं अभी आपको बता देती हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लिखना है वन के और टू के, फिर इसको टू टाइम्स बढ़ाना है, इसको भी टू टाइम्स बढ़ाना है, इसमें कुछ याद नहीं रखना। ये आपका हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट रहेगा, ये वन फिफ्टी और ये वन फोर्टी परसेंट। आपको याद रखना है कि पहले वाले केस में ज़्यादा बढ़ना चाहिए और दूसरे वाले केस में पहले से थोड़ा सा कम होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ की बात करें तो हंड्रेड, टू फिफ्टी और सिक्स हंड्रेड, बस हंड्रेड, टू फिफ्टी, सिक्स हंड्रेड। तो ऐसे करके आपको दो तीन बार आप जो ये टेबल बनाओगे तो आपको याद हो जाएगा। क्लियर हुआ, समझ आया? ठीक है, मूविंग ऑन, इसके क्या रीजंस हैं, क्यों इंक्रीजिंग रिटर्न्स हो रहा है, है ना। तो सबसे पहले क्या होता है, इंटरनल इकोनॉमीज। इसका मतलब होता है स्टूडेंट्स, इकोनॉमीज मैंने बताया कि थोक में अगर किसी चीज को बनाएँगे तो सस्ता पड़ेगा। So it refers to the benefits of large scale productions which are available to a firm within its own operation. For example, the technical economies is the form of use of bigger and better machinery and managerial economics through division of labor and specialization. पहला होता है इंटरनल का मतलब, इंटरनल ऐसे समझो कि मेरी कंपनी की वजह से, मेरी कंपनी की वजह से मतलब मैंने जिस तरीके से चेंजेस लेके आए अपनी कंपनी में, उसकी वजह से अगर चेंजेस आ रहे हैं, मेरा लार्ज स्केल प्रोडक्शन हो रहा है, तो फायदा सिर्फ मुझे मिल रहा है, तो वो क्या होता है, इंटरनल इकोनॉमीज। सिमिलरली जो मेरे पास एक्सटर्नल इकोनॉमीज होता है स्टूडेंट्स, इसका मतलब होता है बाहर, मतलब गवर्नमेंट कोई ऐसी पॉलिसी लेके आ गई कि सब्सिडीज मिल गई, गवर्नमेंट कोई ऐसी पॉलिसी लेके आ गई कि जहाँ पे इन्वेस्टमेंट इजी हो गया, तो सबको फायदा होता है। So it refers to the benefits of large scale production which are shared in by the all the firms in an industry. For example, अगर मेरे पास बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज आ गई, गवर्नमेंट ने जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज को टॉप क्लास कर दिया, तो प्रोडक्शन वालों के लिए क्या हो जाएगा, उनका जो सामान है वन प्लेस से दूसरी प्लेस जल्दी पहुंचेगा। क्यों? बिकॉज इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज है, राइट। सो ये क्या होता है कि यहाँ पे कुछ इनने नहीं किया, प्रोड्यूसर्स ने कुछ नहीं किया, लेकिन एक्सटर्नल फैक्टर की वजह से इनको फायदा हो गया। लेकिन इंटरनल इकोनॉमीज का क्या मतलब होता है, जब आप खुद ऐसी चीजें करते हो जिससे आपका इनपुट बढ़े, आउटपुट बढ़े, है ना, इनपुट्स बढ़ाओगे तभी आउटपुट्स बढ़ेंगे। So that is why internal मतलब खुद की मेहनत, खुद से आपने कुछ किया, और एक्सटर्नल मतलब जो फायदा सबको हो। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ओनली ओन फर्म, है ना, सिर्फ खुद के फर्म को फायदा हो रहा है। यहाँ पे ऑल द फर्म्स, ठीक है, तो अगर मैं बात करती हूँ इंटरनल इकोनॉमीज की, तो यहाँ पे सिर्फ उस फर्म को फायदा होता है और एक्सटर्नल इकोनॉमीज में सारे फर्म्स को फायदा होता है। ठीक है, समझ आया? तो अगर ये चीजें हो रही हैं तो क्या होगा कंपनी के लिए, क्या होगा कि उसके इनपुट्स जितना वो बढ़ाएगा उससे ज्यादा उसको आउटपुट मिलने वाला है। दैट इज वाई इसको हम लोग क्या बोलते हैं students, increasing returns to scale. Clear? तो ये हमने पहली चीज पढ़ी, इसके दो रीजंस होते हैं, पहला इंटरनल इकोनॉमीज और दूसरा हमारे पास होता है एक्सटर्नल इकोनॉमीज। क्लियर हुआ? जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके स्टूडेंट्स, तो आपको इसी तरीके से लिखना है। रुको एक बार मैं ना इसको रिमूव कर देती हूँ ताकि आपको और क्लैरिटी आ जाए। सो इंटरनल मतलब खुद के फर्म की वजह से और एक्सटर्नल मतलब जब सारे फर्म्स को फायदा होता है। ठीक है, अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो बिकॉज उसमें बहुत सारी चीज़ें मैंने मार्क कर रखी थी तो कंफ्यूजिंग हो सकता है नोट्स बनाने के लिए, तो वो भी रखो और ये वाला भी एकदम क्लियर फॉर्मेट में आप रख सकते हो। ओके, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। ओके स्टूडेंट्स, डन। तो आप दूसरे फेज पे आ जाते हैं। दूसरा जो मेरे पास फेज है वो है कांस्टेंट Returns To Scale. तो सबसे पहले स्टूडेंट्स हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं कि यहाँ पे चीज़ें कांस्टेंट रहने वाली है, मतलब so when proportionate increase in total output is equal to the proportionate increase in inputs, यानी मैंने जितने इनपुट्स इंक्रीज करे हैं, जितने मेरे इनपुट्स इंक्रीज करे हैं, ठीक है, उतने सेम लेवल पे आउटपुट भी इंक्रीज हुआ है। तो सपोज मैंने 100% इनपुट्स हमारे बढ़ा दिए तो मुझे 100% ही रिजल्ट मिला है, मतलब कुछ भी ज़्यादा नहीं मिला, जो कि increasing returns To Scale में हो रहा था कि हम लोग इनपुट जितने लगा रहे थे उससे ज़्यादा मुझे आउटपुट मिल रहा था। लेकिन ये वाले केस में क्या होगा, कांस्टेंट है, मतलब दोनों के दोनों इक्वल रहने वाले। यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे मैं डबल करती हुई जा रही हूँ, लेकिन आप यहाँ पे भी देखोगे तो 100%, 100%, 100%, 100% आ रहा है, मतलब कि यहाँ पे जो चेंज हो रहा है ना इनपुट और आउटपुट में दोनों ही 100% से हो रहा है, यानी कोई भी ऊपर नहीं है कोई भी नीचे नहीं है। So it is constant, it is equal. So that is why in the given, uh, given case students, यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे मैंने 2 टाइम्स किया, ठीक है, यहाँ पे भी आप देख सकते हो किस तरीके से चीजें हो रही है, 3 टाइम्स एंड 3 टाइम्स हो रही है। तो हमें क्या हो रहा है, यहाँ पे भी 100% से बढ़ा और यहाँ पे भी 100% से बढ़ा। This is a table which we have to learn, ठीक है, ये table we have to learn. Clear, समझ आया? तो सबसे पहले क्या होगा, यहाँ पे मैंने 2 टाइम से बढ़ा दिया, फिर ये फिर से 2 टाइम से बढ़ गया, तो ये भी 2 टाइम से बढ़ा, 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 और ये 100% और 100%, तो दोनों ही मेरा क्या हो गया, एक मिनट में साइड हो जाती हूँ, दोनों ही मेरा क्या हो गया स्टूडेंट्स, 100% से बढ़ा है। तो मैंने अगर इनपुट्स जो थे मेरे पास, ठीक है, इज इक्वल्स टू आउटपुट लिख रही हूँ, और दोनों ही क्या हो रहे हैं स्टूडेंट्स मेरे पास, 100 और 100। ऐसी सिचुएशन को मैं क्या बोलती हूँ students, constant returns to scale. और Returns To Scale क्या होता है, it is always for the long run.
ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। फाइन, समझ आया? जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लेना। ओके, एक मिनट में अंडरलाइन कर देती हूँ। So when proportionate increase in total output is equal to the proportionate increase in inputs, it is constant returns to factor. ठीक है, ये आपको लिखना है। It means if all the inputs are increased by 100%, the output also increases by 100%. तो इसका क्या मतलब है? It leads to constant returns to scale. Clear? जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्विकली। ओके, तो ये कौन सा है भाई हमारे पास पूरा ये डायग्राम जो हमें दिख रहा है, ग्राफ दिख रहा है, ग्राफ नहीं बोलूंगी, स्केड्यूल दिख रहा है, that is constant returns to scale, कि कांस्टेंट रिटर्न मिल रहे हैं, जितना मैं इनपुट दे रही हूं उतना ही आउटपुट मिल रहा है। ओके ओके, अब इसके भी रीजंस देख लेते हैं। वहां पे क्या था, जैसे कि हमने इसमें पढ़ा था इंटरनल इकोनॉमीज और एक्सटर्नल इकोनॉमीज, सिमिलरली इसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, constant returns to scale operates after the firm has achieved the point of optimum capacity. After this point, the economies of production are counterbalanced by the diseconomies of production. Economies का क्या मतलब होता है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, इकोनॉमीज ऑफ स्केल का क्या मतलब होता है, किसी चीज को थोक में बना देना, बल्क में बना देना, ताकि उसका जो वन जो एक यूनिट होता है कंपेयर करने का वो कम हो जाए, पर यूनिट जो आता है कॉस्ट वो कम हो जाए, that is economies of scale. फिर इसी का अपोजिट क्या हो जाएगा, डिसइकोनॉमी, मतलब आप कितना भी प्रोड्यूस कर लो आपको उतना फायदा नहीं हो रहा है। तो कांस्टेंट रिटर्न्स एक बेसिक है कि अब हमने 100% दिया इनपुट, 100% मुझे मिल गया आउटपुट, अब इससे ज्यादा मैं कुछ भी करूंगी ना तो अब सीधे वो लो पे जाने वाला, बिकॉज मैंने 100% एक तरीके से अपना दे दिया, उसके बाद भी मैं सिर्फ 100% ही अचीव कर पा रही हूँ। इससे पहले मैं ज्यादा अचीव कर रही थी increasing returns To Scale में, लेकिन अब मैं किस पर आ गई, थोड़ी सी नीचे आ गई, कॉन्स्टेंट हो गया। अब इसके नीचे जाऊंगी तो डिमिनिशिंग हो जाएगा। तो मेरा जो नेक्स्ट है मेरे पास that is diminishing returns to scale. Under this क्या होता है students, when the proportionate increase, important है ये, ठीक है, so whenever the proportionate increase in the inputs और the total output is less than the proportionate increase in inputs. जैसे कि अगर मैंने इनपुट्स 100% लगा दिए भाई, है ना, 100% ही लगा रही हूं मैं तो डे वन से, आउटपुट कितना आया सपोज 80%। तो मतलब क्या हो रहा है कि मैं अपना बेस्ट देने के बाद भी सिर्फ 80% ही मुझे रिजल्ट मिल रहा है। अगर ये चीज़ मेरे साथ हो रही है इन द लॉन्ग रन, क्योंकि हम यहाँ पे लॉन्ग रन की बात कर रहे हैं Returns To Scale में, तो इस केस में क्या होगा स्टूडेंट्स, हमारा जो पूरा का पूरा ग्राफ है वो गिरने वाला है, हमारी कंपनी को बहुत लॉसेस होने वाले हैं। सो दैट इज वाई यहाँ पे इसके बाद लॉन्ग रन में मैं बिल्कुल भी अपनी प्रोडक्शन की कैपेसिटी नहीं बढ़ा सकती हूँ, राइट। तो सबसे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए and then we will continue, जहाँ पे हम लोग पढ़ने वाले हैं पूरा का पूरा स्केड्यूल। ओके, तो आप देख रहे हो कि लैंग्वेज कितनी इजी रखी गई है, कुछ भी इसमें डिफिकल्ट नहीं है। Whenever the proportion increase in total output, है ना, हमने क्या पढ़ा है, so whenever the proportionate increase in total output, total output अगर मोर है इनपुट से तो क्या हो जाएगा students, increasing returns to, increasing returns to scale, right. ये क्लियर है। जब भी मेरा जो टोटल आउटपुट है is equal to the inputs, change in inputs, तो ये क्या हो जाता है students, constant returns to scale, right. और जो थर्ड मेरे पास कैटेगरी आ रही है वो क्या होता है, जब टोटल आउटपुट जो है मेरा, टोटल आउटपुट जो है मेरा वो कम होता है as compare to inputs, right. तो इस केस में क्या हो जाएगा, ये हो जाता है diminishing returns to scale. Clear? जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। अपने नोट्स आपको अपने हिसाब से बनाने हैं स्टूडेंट्स, याद रखिए ये छोटे-छोटे तरीकों से जब आप अपने नोट्स बनाते हो ना, इससे आपको रोल क्लैरिटी मिलेगी कि भाई क्या-क्या है, कैसे करना है। आप खुद से जब नोट्स बनाओगे तभी फायदा है, राइट। अभी आप ऐसे पढ़ लोगे कोई मतलब नहीं है। रेडीमेड नोट्स हमें कब काम आते हैं, जब हम ऑलरेडी एकदम बिल्कुल प्रेशर है एग्जामिनेशन का, या आपको जब बुक समझ नहीं आ रही या कंटेंट समझ नहीं आ रहा, तो आप नोट्स के थ्रू आप बना सकते हो। लेकिन स्टूडेंट्स आपको सेल्फ स्टडी खुद करनी होगी, लिखने की प्रैक्टिस भी खुद डालनी होगी। On that note, hopefully this is done, okay. So सबसे पहले अब यहाँ पे बात करें हम लोग डिमिनिशिंग रिटर्न्स टू फैक्टर की, यानी क्या होने वाला है कि जो मेरा टोटल आउटपुट मुझे मिल रहा है वो भैया कम हो गया है, बिकॉज इनपुट्स में कितने भी लगा लूं अब मेरी प्रोडक्शन कैपेसिटी उत-, उतनी नहीं बढ़ने वाली। तो क्या हो गया, यहाँ पे 16 के और मैंने 32 लेबर लगा दिया, यहाँ पे मैंने इसको इंटू 2 कर दिया, यहाँ पे भी इंटू 2 कर दिया, ठीक है। अगेन मैं 100% से अपने इनपुट्स बढ़ा रही हूँ, लेकिन रिजल्ट क्या आ रहा है, रिजल्ट मेरे पास सिर्फ 75% आ रहा है। मतलब 25% का जो है मेरा जो कैपेसिटी है वो मैं फुल्ली यूटिलाइज कर ही नहीं पा रही हूँ अब। तो अगर ऐसा स्टेज आ जाए तो इसको मैं क्या बोलूंगी, what will you call it, that is diminishing returns to scale. तो मतलब लॉन्गर रन में भी लाइफ में ये चीज़ है, आप कितना भी किसी चीज़ को यूटिलाइज करते चले जाओ चले जाओ, एक पॉइंट डेफिनेटली एक ऐसा आएगा कि उसके बाद आप उस चीज़ को यूज नहीं कर सकते। सिमिलरली इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको देखना है कि पहले तो इंक्रीजिंग रिटर्न्स हुआ, जब आप अच्छा कर रहे थे, आपने इनपुट्स भी ज़्यादा लगाए, आपको आउटपुट उससे ज़्यादा मिला। फिर ऐसा हुआ कि आप कंटिन्यूसली इनपुट्स लगाते चले गए तो आपका आउटपुट आपको कम से कम उसके बराबर मिल रहा था, तो आप लॉस में नहीं थे। लेकिन जो थर्ड फेज आ गया मेरा, तो मैं कितने भी इनपुट्स लगा लूँ आउटपुट मेरा उतना आ ही नहीं रहा था, मतलब वो डिमिनिशिंग रिटर्न्स टू स्केल में जा चुका है, मतलब अब हमें सिर्फ लॉसेस होने वाले हैं, हमारी कैपेसिटी उतनी नहीं बढ़ने वाली है। फाइन, तो ये तीन फेजेस हमने पढ़े हैं स्टूडेंट्स, इसमें किसी को डाउट है क्या?
समझ आ गए क्या तीनों? पहला क्या है मेरे पास? increasing returns To Scale, दूसरा क्या है? Diminishing returns to scale, and last है हमारा नेगेटिव रिटर्न्स या डिमिनिशिंग returns To Scale भी आप बोल सकते हो। फर्स्ट क्या था? इंक्रीजिंग रिटर्न्स, सेकंड क्या था? कांस्टेंट रिटर्न्स, एंड थर्ड हमारा डिमिनिशिंग returns To Scale. तो थ्री हमने ये स्केल्स पढ़े हैं, किसके फेजेस हैं? Returns To Scale के। क्लियर हुआ? समझ आया? ओके। सो इसके भी क्या रीजंस हैं? जैसे कि हमने उसमें इकोनॉमीज ऑफ स्केल पढ़ी थी, देखो यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हो इकोनॉमीज ऑफ स्केल पढ़ा है, मतलब किसी भी चीज को थोक में आप प्रोड्यूस कर रहे हो तो जो आपका पर यूनिट कॉस्ट है वो कम आ रहा है, that is economies of scale. वहीं पे डिसइकोनॉमीज ऑफ स्केल क्या हो जाएगा कि आपका जो पर यूनिट का खर्चा है वो ज्यादा आ रहा है, महँगा पड़ रहा है, आप कितना भी थोक में बना लो आपको वो महँगा पड़ रहा है। So that is why internal का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, यानी ओन, ठीक है, और जब एक्सटर्नल होता है मतलब फॉर ऑल। सो अगर मैं यहाँ पे पढ़ती हूँ, it refers to disadvantages of large scale production which a firm has to suffer due to its own operations. खुद की वजह से आपको भाई झेलना पड़ता है। That is for example difficulty in coordination of management and technological, that is diseconomies due to heavy cost of wear and tear. तो क्या होता है, आप जितना भी आप बार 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 इनपुट्स बढ़ा रहे हो, डेफिनेटली एक स्टेज ऐसा भी आएगा कि जहां पे आप कितना भी लार्ज स्केल प्रोडक्शन कर लो उतना आपको प्रॉफिट जनरेट होगा ही नहीं, उतना आपका प्रोडक्शन लेवल होगा ही नहीं। तो वही वाले केस की हम बात कर रहे हैं। जब मैं इंटरनल इकोनॉमीज की बात करती हूँ, यहाँ पे हम लोग डिसइकोनॉमीज पढ़ रहे हैं बिकॉज हम लोग डिसएडवांटेज की तरह ले रहे हैं। हम क्या पढ़ रहे हैं? Because diminishing returns To Scale. तो यहाँ पे क्या हो रहा है स्टूडेंट्स कि खुद के ऑपरेशंस की वजह से वो क्या हो सकता है कि भैया आपने इतनी सारी मशीन्स तो बढ़ा ली, लेकिन उसका प्रॉपर मेंटेनेंस और सारी चीज़ें भी तो आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी, right. So that is why similarly for labour, आप लेबर बढ़ाते चले जा रहे हो, कैपिटल बढ़ाते चले जा रहे हो, एक पॉइंट डेफिनेटली कैसा आएगा जहाँ पे आपको लगेगा कि लार्ज स्केल प्रोडक्शन में करने की कोशिश कर भी रही हूँ तो भी उतना इफेक्टिव नहीं हो रहा है। उसी स्टेज की हम बात कर रहे हैं। पहला हमारे पास आता है स्टूडेंट्स इंटरनल डिसइकोनॉमीज। इंटरनल डिसइकोनॉमीज का मतलब क्या होता है? It refers to the disadvantages of large scale production. Large scale production का डिसएडवांटेज है ये, क्यों? बिकॉज खुद के ऑपरेशन की वजह से आप उतना प्रोडक्शन नहीं कर पा रहे हो। यहाँ पे एग्जाम्पल हमें गिवन है coordination between management and technological diseconomies. Clear? Next जो मेरे पास आता है एक्सटर्नल डिसइकोनॉमीज, जो मैंने पहले क्लियर कर दिया आपको, ये क्या होता है? फॉर ऑल द फर्म्स, सारे फर्म्स पे जो कोई असर होता है। पहले वाले में क्या हो रहा है, सिर्फ एक फर्म सफर कर रहा है जिसकी बात हो रही है, लेकिन अगर सेकंड वाले की बात करूं तो सारे के सारे फर्म्स एक तरीके से इफेक्ट हो रहे हैं। So we can say that it refers to the disadvantages of large scale production Which are suffered by all firms in an industry. सारे के सारे फर्म्स को ही झेलना पड़ता है, right. So when industry as an whole expands, for example shortage of factor and non factor inputs and stiff competition. अगर कंपटीशन है तो सिर्फ आपके लिए नहीं है, आप जिस इंडस्ट्री में हो सभी के लिए वो कंपटीशन है। अगर शॉर्टेज है स्किल्ड एम्प्लॉयज के लिए तो सिर्फ आपके लिए नहीं है, सभी के लिए। मतलब ये वो चैलेंजेस हैं जो सिर्फ एक एम्प्लॉय, सॉरी एक फर्म या एक कंपनी को डील नहीं करना है, सारे के सारे फर्म्स को डील करना है। उसको हम क्या बोलते हैं, एक्सटर्नल डिसइकोनॉमीज। और जब हमें खुद से डील करना रहता है, मीन सिर्फ ओन ऑपरेशंस की वजह से एक इकलौती फर्म को डील करना पड़ता है, that is internal diseconomies. Clear हुआ? जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Done? Okay. See, I have given examples also students, so you can definitely make your notes और एग्जाम्पल्स भी आप लिख सकते हो। और मैंने हमेशा बोला है कि Economics में more you write examples, more better it will be, right? Okay. So let's quickly understand what is the difference between returns to factor and returns to scale students. सबसे पहले तो क्या होता है, returns to factor पे देखते हैं। Returns to a factor refers to the re-, uh, resultant increase in the total product when only one factor is increased, keeping all other factors constant. हम पढ़ चुके हैं ये तो टीपी की पूरी उन्हें law of variable proportion का पूरा डेफिनेशन है, because law of variable proportion को हम क्या बोलते हैं, returns to factor, right. जब मैं बात करती हूँ returns To Scale की स्टूडेंट्स, यहाँ पे क्या हो रहा है, returns to scale refers to the change in output when all the factor और inputs are change simultaneously in the same proportion in the long run. तो मैंने हमेशा आपको बताया returns To Scale में क्या हो रहा है कि इन द लॉन्ग रन पे बात कर रहे हैं, एक तो सारी की सारी चीज़ों के इनपुट्स को चेंज कर रहे हैं सेम प्रपोर्शन में, यानी सेम लेवल पे चेंज कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा था, यहाँ पे कौन सी डेफिनेशन थी, हमने यहाँ पे बात किया था returns to factor में स्टूडेंट, जिसको हम लोग law of variable proportions भी कहते हैं, जहाँ पे हम किसी एक इनपुट को बार बार बढ़ाते रहते हैं और बाकी सारे के सारे इनपुट्स को कॉन्स्टेंट रखते हैं। तो क्या होता है, इनिशियली टीपी इंक्रीज होता है इंक्रीजिंग रेट पे, फिर डिक्रीजिंग रेट पे और फिर नेगेटिव रेट पे। और यहाँ पे जब मैं बात कर रही हूँ तो मैं बात कर रही हूँ कि सारे के सारे इनपुट्स को मैं इंक्रीज कर सकती हूँ because लॉन्ग रन की बात हो रही है, लेकिन इंक्रीज कैसे करना है, सेम प्रपोर्शन में। क्लियर? तो ये सारी दोनों पॉइंट्स क्लियर हैं। So the meaning of both the laws are clear. Next we have it applies to short run production function, क्योंकि हम लोग यहाँ पे शॉर्ट रन की बात करते हैं, कम टाइम में कैसे प्रोडक्शन को बढ़ाएँ इसकी बात करते हैं। लेकिन जब मैं बात करती हूँ returns To Scale की स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, हम लोग लॉन्ग रन की बात कर रहे हैं कि लॉन्ग रन में तो मैं सारे के सारे फैक्टर्स को चेंज कर पाऊंगी, इनपुट्स को चेंज कर पाऊंगी। सो दैट इज वाई ये लॉन्ग रन का केस होने वाला है। Okay, next we have is factor proportion, यानी there is a change in the ratio of fixed and variable factors as variable factors goes on changing. यहाँ पे सिर्फ वेरिएबल फैक्टर चेंज होता है बिकॉज उसी के बेसिस पर हम प्रोडक्शन को बढ़ाने की कोशिश करते हैं इन द शॉर्ट रन। लेकिन जब मैं बात करती हूँ स्टूडेंट्स लॉन्ग रन की, अंडर returns To Scale की, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे कोई भी चेंज इन फैक्टर प्रपोर्शन नहीं है, बिकॉज अगर चेंज हो भी रहा है तो वो सेम लेवल पे हो रहा है।
तो अगर कोई चीज सेम लेवल पे चेंज हो रही है तो सेम ही रहने वाली है, राइट right? ऐसा कोई आपको प्रोपोर्शनेट चेंज नहीं दिखने वाला। So that is why students returns to factor हमारा शॉर्ट रन है और हमारा returns To Scale हमारा लॉन्ग रन है। क्लियर? समझ आया? ये हम ऑलरेडी सारी चीजें पढ़ चुके हैं, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Done. Next we have is there is no change in the scale of production, only level of production changes. यानी ऐसा कोई लार्ज स्केल नहीं हो पाएगा। याद रखना returns to factor में we are not focusing on large scale, हम लोग को इसमें लार्ज स्केल जाना ही नहीं है क्योंकि ये पॉसिबल ही नहीं है। हम क्या कर रहे हैं कि प्रोडक्शन लेवल कैसे बढ़ाएं, कम टाइम में प्रोडक्शन लेवल को कैसे बढ़ाना है, इस क्वेश्चन का आंसर कर रहे हैं। फाइन। और output changes due to change in the marginal productivity of the variable factor. यहाँ पे हम लोग एमपी की बात कर रहे हैं। क्लियर? वहीं पे अगर मैं इस साइड आती हूँ तो क्या हो रहा है students, there is a change in the scale of operations, क्योंकि हम लार्ज स्केल की बात कर रहे हैं तो लॉन्ग रन में तो डेफिनेटली हम लोग स्मॉल से लार्ज स्केल जा सकते हैं। यहाँ पे क्या हो रहा है, output changes due to change in the inefficiency of all factors, so output definitely change होता है। क्यों? Because हमने क्या पढ़ा था, तीन हमने कंडीशंस पढ़ी हैं स्टूडेंट्स इसमें, है ना। पहली जो कंडीशंस हमने क्या पढ़ी थी कि पहला तो मेरा इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, फिर हो रहा है कांस्टेंट और फिर हो रहा है डिमिनिशिंग। लेकिन ये होता कैसे है, जब टोटल आउटपुट और टोटल जो हमारा इनपुट है उसमें हमें चेंजेस देखने को मिलते हैं। तो इंक्रीजिंग में क्या होता है कि जो मेरा आउटपुट होता है भाई वो ज्यादा होता है as compare to inputs, right. जो दूसरा कांस्टेंट होता है उसमें क्या होता है कि जो मेरे आउटपुट है वो एग्जैक्टली इक्वल होता है मेरे इनपुट्स के। और यहाँ पे क्या होता है डिमिनिशिंग में कि जो मेरा आउटपुट है उसमें हमारा क्या है, कम आ रहा है इनपुट से। क्लियर? तो ये तीनों की तीनों मैंने किसमें चीजें पढ़ी हैं, returns To Scale में। क्लियर? जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लेना है आप सभी को, क्विकली। ओके डन। तो ये सारे पॉइंट्स आपको अपनी भाषा में, जिस भी लैंग्वेज में आपको समझ आता है, आपको लिखना है स्टूडेंट्स, because paper में आपको नोट्स नहीं मिलने वाले, पेपर में आपको पीपीटी नहीं मिलने वाली, पेपर में आपको आपकी बुक नहीं मिलने वाली, आपका आपका दिमाग ही साथ देने वाला है। सो that is why आपको खुद से नोट्स बनाने, खुद से चीजें करोगे तो समझ आएगा, तो ही लॉन्ग रन में काम आएगा, शॉर्ट रन में कुछ नहीं होगा, right. So that is why आपको अगर स्कोर करना है अच्छा तो ये लॉन्ग रन है, तो आपको अपने इनपुट्स खुद डालने पड़ेंगे अगर आप चाहते हो कि आपका आउटपुट ज्यादा है। Clear? Okay, so students hopefully this is done. जल्दी से आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो क्विकली। आपको पता होना चाहिए कब ये तीन मार्क्स में आ जाए, हमें नहीं पता। बेसिक डिफरेंस आपको पता होना चाहिए returns to factor और returns To Scale के बीच। डन।
सो स्टूडेंट्स, यही था हमारे आज के वीडियो में जहाँ पे हमने डिस्कस किया return To Scale के बारे में, हर एक चीज़ को बहुत डिटेल में पढ़ा और साथ ही में returns to factor and returns to scale के बीच का डिफरेंस है वो भी हमने पढ़ा है। साथ में मैंने आपको ट्रिक्स भी बताई कि कैसे आपको नोट्स बनाने हैं, कैसा आपका आंसरिंग होना चाहिए इन द क्वेश्चन पेपर, जो आपके अभी बोर्ड एग्जामिनेशंस, वैसे तो आपके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आएंगे, लेकिन आपके जो टर्म एग्जामिनेशंस होंगे, फाइनल एग्जामिनेशंस होंगे, उसके लिए भी आपको काफ़ी हेल्प करने वाला है स्टूडेंट्स। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो डेफिनेटली मुझे कमेंट करके डेफिनेटली बताना है, आपको फीडबैक देना है कि कैसा लग रहा है आपको वीडियोस, Economics समझ आ रहा है, नहीं आ रहा है, कौन कौन सी प्रॉब्लम्स आप फेस कर रहे हो, कौन कौन सी प्रॉब्लम्स आपकी अभी तक सॉल्व हो गई हैं, सारी की सारी चीज़ें डिटेल में आप मुझे ज़रूर बताइएगा, because I definitely go through your comments, right. So students, जैसे कि आपको बता देती हूँ कि Magnet Brains प्रोवाइड करता है आपको free and quality education. CBSE के लिए हम डिफरेंट स्टेट बोर्ड्स को भी कवर करते हैं, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board. और साथ ही में हम लोग E-Notes एंड E-books भी प्रोवाइड करते हैं स्टूडेंट्स, जिसकी जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी गिवन है, तो डेफिनेटली आप जाके चेकआउट कर सकते हो। सिर्फ यूट्यूब पे नहीं, हमें डिफरेंट सोशल मीडिया साइट्स पे भी आपको फॉलो करना है, जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, everywhere, ताकि कोई भी अपडेट आपसे बिल्कुल भी मिस ना हो स्टूडेंट्स। वंस अगेन CBSE के लिए किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक के आपको यहाँ पे क्लासेस मिल जाएंगी। And we also have a Hindi medium channel जहाँ पे हम कवर करते हैं क्लासेस 6 से लेके क्लास 12 तक। फिर भी कोई डाउट हो स्टूडेंट्स आपको तो आप हमारा वेबसाइट और हमारे एप्लीकेशन को भी डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। On that note students, hopefully video आपको अच्छा लगा हो, आपको क्लासेस भी इंटरेस्टिंग लग रही हो, कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर हो रहे होंगे। So be motivated and consistent and keep learning and thank you for watching.